अनाजों की प्रकृति के बारे में हमारे पूर्वजों का ज्ञान इतना अच्छा था कि गर्मी के दिनों में वह गेहूं की रोटियां खाना बंद करके जौ का सेवन या barley का सेवन करना शुरू कर देते थे और उसकी रोटियां खाते थे। आधुनिक विज्ञान ने भी अब इस बात को मान लिया है कि barley is the super summer grain, क्योंकि इसकी तासीर जो है वह ठंडी होती है। नमस्कार, मैं हूं रवि वर्मा और आप मेरे साथ देख रहे हैं डिजीज़ फ्री और मेडिसिन फ्री लाइफस्टाइल का चैनल Golden Health. आयुर्वेद के अनुसार जो barley होता है या जौ होता है, जिसे हम हिंदी में जौ के नाम से जानते हैं, वह पित्त और कफ के रोगों में बहुत उपयोगी होता है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि जो लोग ओबीज़ होते हैं, मतलब जो लोग मोटे होते हैं, उसमें ये जो जौ है या barley है वो फैट कटर के रूप में काम करता है। इस तरह उनके वात के रोगों में भी यह बहुत उपयोगी होता है। barley यानी जौ की विशेषताओं के बारे में अगर हम बात करें तो यह मिनरल्स, विटामिन्स, फ्लेवोनाइड्स का खजाना होता है। इतने गुण इसमें होते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं वो बहुत अच्छी होती हैं। इसके कारण यह हमारी गट हेल्थ के लिए यानी हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। होता यह है कि barley के सेवन से हमारे इंटेस्टाइन में एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है, जिसके कारण सारे रोगों से हमें निजात पाने में सफलता मिलती है। जैसे आप ये बात करें अगर कि माउथ के जिनको अल्सर होते हैं यानी छाले होते हैं, या अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है, या पेप्टिक अल्सर्स होते हैं, उनके लिए barley का सेवन बहुत ही लाभदायक होता है। इसके अलावा घाव भरने की इसकी क्षमता भी अद्भुत होती है। जैसे हम बात कर रहे हैं अल्सर्स की, तो यह क्या होते हैं, शरीर के अंदर घाव ही तो होते हैं ना, तो इन्हें वह ठीक करता है। इसके अलावा भी अगर हमें कहीं घाव हो जाते हैं शरीर में, तो भी barley उसको भरने में हमारी मदद करता है। जौ यानी barley एक ऐसा अद्भुत अनाज है जिसमें सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल दोनों तरह के फाइबर पाए जाते हैं, जिसके कारण यह हमारे शरीर की गठानों यानी ट्यूमर्स को भी ठीक करता है। इसके सेवन से भूख भी कम लगती है, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम को ये ठीक करता है और जो फॉल्स हंगर की फीलिंग आती है उसको भी ठीक करता है। इसी के कारण इसे वार ग्रेन भी कहा जाता है। वार टाइम ग्रेन का मतलब क्या होता है? जो सैनिकों को दिया जाता है इसलिए कि उन्हें बार-बार भूख का एहसास ना हो। इसके लिए भी barley बहुत ज़बरदस्त चीज़ है।
इसके सॉल्यूबल फाइबर में जो बीटा ग्लूकेन होता है वह हमारी फॉल्स हंगर को शांत करके हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है। और इसमें जो इनसॉल्यूबल फाइबर होता है उसका रोल ये होता है कि वह कोलेस्ट्रॉल को बहुत अच्छी तरह से नियंत्रित करता है, हार्मोन्स को बहुत अच्छी तरह से नियंत्रित करता है, जिसके कारण अनेक प्रकार के जो रोग हैं वो हमारे कंट्रोल में आ जाते हैं। barley में बहुत तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इसके अलावा फ्लेवोनाइड्स होते हैं, इसके साथ साथ नाइट्रिक ऑक्साइड के प्रोडक्शन को भी यह इम्प्रूव करता है। और लिग्नेन ऑयल जो होता है वह हमारे क्लॉटिंग के गुण को जो है वो कंट्रोल करता है, जिससे यह हार्ट पेशेंट्स के लिए, बीपी के पेशेंट्स के लिए, डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए एक बहुत उपयोगी और अच्छा ग्रेन माना जाता है, क्योंकि इसके जो ये गुण हैं उससे इंसुलिन का रेगुलेशन भी होता है, पेनक्रियाज को भी ये स्टिमुलेट करता है। जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि जौ यानी barley जो है वो न्यूट्रिशन का ख़जाना होता है। तो जितनी तरह के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, चाहे वो कैल्शियम हो, मैग्नीशियम हो, फास्फोरस हो, सेलेनियम हो, जिंक हो, वो सब कुछ इसमें भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के साथ साथ इसमें विटामिन बी सिक्स और विटामिन ई भी भरपूर मात्रा में होता है, जिसके कारण यह बोन हेल्थ के लिए भी बहुत उपयोगी होता है। जिन लोगों में ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या होती है उनके लिए भी जौ का जो सेवन है वो लाभदायक माना गया है। इसके अलावा जिन्हें गॉल स्टोन्स की प्रॉब्लम है, यानी गॉल ब्लैडर में स्टोन्स हैं या किडनी स्टोन की उन्हें प्रॉब्लम है, तो उनके लिए जौ का सेवन बिल्कुल अमृत जैसा है। जिन लोगों को गुस्सा बहुत आता है या जिनका दिमाग शांत नहीं रहता, उनके लिए भी जौ समर सुपर फूड के रूप में कूलेंट का काम करता है। इसके साथ साथ यह महिलाओं के लिए भी बेहद उपयोगी रहता है, क्योंकि यह हार्मोन के बैलेंस को ठीक करके बहुत सारे रोगों को जैसे थायराइड को और पीसीओडी को भी नियंत्रित करता है। इसके अलावा एक्ने, झाइयाँ, चेहरे के दाग धब्बे, इनको भी यह ठीक करके चेहरे पर पर ग्लो लाता है। इसके साथ साथ महिलाओं में अक्सर ये तमन्ना होती है कि किसी तरह से उनका वज़न कम हो जाए, तो वज़न कम करने के लिए barley जो है वो बहुत अच्छा काम करता है। यदि किसी महिला के बाल झड़ते हों ज़्यादा, तो उसके लिए भी barleywater से या जौ के पानी से बालों को धोना बहुत अच्छा माना जाता है। यदि आप सप्ताह में दो बार ऐसा करेंगे तो आपके बालों में इससे पतले होने का जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा और बालों की ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो जाएगी। आपने सुना ही होगा कि बहुत सारी महिलाएँ जो हैं वो बियर से अपने बाल धोती हैं, क्योंकि बियर का निर्माण जो होता है वो जौ यानी barley से ही किया जाता है।
जिन बच्चों में अस्थमा की शिकायत हो उन बच्चों को भी अगर थोड़ी मात्रा में barleywater का सेवन कराया जाए तो उनके लिए भी यह बहुत लाभदायक होता है। इसके साथ साथ आयुर्वेद ये कहता है कि क्योंकि barley का स्वाद जो है वो कसैला होता है और इसकी जो प्रवृत्ति यानी नेचर होता है वह रूखा होता है, इसलिए यह पित्त और कफ के रोगों को नियंत्रित करने में बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन क्योंकि यह ड्राई ग्रेन है इसलिए इसके साथ पानी का सेवन जो है, पानी पीने की हमारी जो क्षमता है उसको हमें बढ़ा देना चाहिए। ज़्यादा पानी पिएंगे तो यह ज़्यादा अच्छा असर दिखाएगा। barley यानी जौ का उपयोग जो है वो पूरी दुनिया में किया जाता है। अगर इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन इसकी बात करें तो दुनिया में इसका नंबर गेहूं, चावल और मक्के के बाद चौथा है। आइए अब यह जानते हैं कि barley का उपयोग हम जो है अपने दैनिक जीवन में कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि क्योंकि यह ड्राई नेचर का ग्रेन है इसलिए इसके साथ पानी का सेवन ज़्यादा करना चाहिए और इसके सेवन की मात्रा जो है barley के वो कम रखनी चाहिए हमें। इसे आप barleywater के रूप में ले सकते हैं, जौ दलिया आप खा सकते हैं, barley का जो पॉरिज होता है वो खा सकते हैं। इसके अलावा barley टी का भी उपयोग कर सकते हैं। साउथ कोरिया में तो बोरीचा के नाम से barley टी ही मिलती है जिसका लोग बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं। तो जौ का उपयोग अपने दैनिक जीवन में ज़रूर कीजिए और इसके फ़ायदों को महसूस कीजिए। हमें भी कमेंट करके बताइए कि आपको किस बीमारी में जौ का या barley का कैसा फ़ायदा हुआ है। और हाँ, जाते जाते फिर वही बात कि इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.